दोस्तो मैं थो नू सुनौन जा रहे हां लुईजी पिरान देल्लो दी लिखी कानी युद्ध इस कानी दा पंजाब्बी रूप प्रोफेसर बलदीप ने कीताई रात दी एक्स्प्रेस गड़ी राइन जेडे यात्री रोम तो आये सान उन्डानू स्वेर होन तक फेब्रियाने दे छोटे जहे स्टेशन ते रुखना प्या उत्थ उन्डाने लोकल गड़ी फड़नी सी स्वेर हुन्दे यात्रियानल खाचा खाच परेहोए डब्बे विच एक मोटी जेही बेहद उदास दिखाई दे रही औरतनू अंदर ताक दिता गया जिवे वड़ी सारी एक गठड़ी होवे उस दे पिछे ही मूँ विचे तुँआ छड़दा एक आदमी दाखल होया जो उस औरत दा पती सी छोटा जेहा काद दुबला पतला कमजोर जेहा व्यक्ती उस दे चेरे उत्ते मौत वारगी पिलतन सी उस दिया छोटिया छोटिया ते चमकदार अख़ा में चे संकोच ते बेच नी साफ चलक दी सी अपनी सीड़ ते बैठन तो बाद उसने नाल वाले यात्रिया दा सलीके नलता नवार कीता फिर उसने अपनी पत्नी वाल सरक दया उस दे कोट दा कालर मीवा कीता ते पुछया तू ठीक ते है ना कुई जवाब दें दी बजाए उस दी पत्नी ने अपने कोट दे कालर नू सगो अख़्ा तक उपर जाक लिया केही मसीबत है उस दा पती एक फिक्की जेही मुस्कराट नाल बोल लिया फिर एकदम उसनू महसूस होया के उस दी पत्नी नू असल फेचे हम दर्दी दी लोडे एक अल दूजे या तर्यानू दस्तनी उस दा फर्द है के युद्ध ने उस दे एकलोते पुत्तर नू खोल आए अपने वी साल दे पुत्तर ले उनना दोवा ने अपने जिंदगी निच्छावर कर दिती सी ते होन ओ उसनू मिलना ले रोम जा रहे सान जित्ते उसने कुछ देर एक विद्यार थी वजो रैडा सी ते फिर युद्ध विचे चले जाना सी उसनू विश्वाश दवाया गया सी के कट तो कट छे मिने तक उसनू मोर्चे उत्ते नहीं पेज़ जावेगा पर हुन अचान कही उन्ना नू एक तार मिली सी जिस विच केहा गया सी के उमोर्चे ते जा रहे अपने बेटे नू मेल लेड़ उस दी पतनी बहुत बेचैन सी जिवे तड़ फ्रही होवे कदे कदेता उके से जंगली जानवर वांगी क्रौन लाग जान दी उसनू यकीन सी कि उस दे पती दिया गलाने कोल बेठे यातरियां विचो किसे दे देल वेचे हम दर्धी पैदा नहीं कीती सी क्योंकि उन्ना विचो बहुते लोकां दी हालत उन्ना वर गीही सी उन्ना विचो एक व्यक्ती जड़ा बड़े ते आनल उस दे पती दियां गल्ला सुन रहा सी बुल्या तो नू प्रमातमा दा शुकर करना चाहिए दाए कि तो डा बेटा मोर्चेते जा रहा है मेरा बेटा ता युद शुरू होन वाले दिन ही मोर्चेते पे दिता गया सी और दो वार जखमी भी हो गया सी ते होन फिर उसनों मोर्चेते पे दिता गया है मेरे दो बेटे ते तिन पती जे मोर्चे ते चले गए ने एक होर यात्री ने केहा पर साध्डा ता एकलोता पुत्तर है उस और ते पती ने केहा इस नाल की फार्क पेंदा है एकलोता पुत्तर ज्यादा लाड प्यार नाल विगडवी साकदा हुंदा है मन लो तोड़े एक तो ज्यादा बेटे हुंदे ता की तुसी उसनू काट प्यार कर दे प्यार कोई रोटी ता है नहीं जिस्ते टुकडे कीते जा सकते होन ते फिरो टुकडे अपनी संतांच ब्राबर वांड देते जान एक पिता बिणा केसे पेदपाव तो अपना सारा प्यार अपने हर इक बच्चे नुझन दाए चाए उस दा एक बच्चे होवे चाए दा सोन इस वक्त में नू अपने दो में बेटे आना दुख है ता इस जा मतलब ए नहीं के मेरा दुख तोड़े दुखनालो अद्दाए सच पुच्चोता मेरा दुख तोड़े दुखनालो दुग्णाए जी हाँ तुझे ठीक हैं देओ और देपती ने होँखालेंडा के हाँ पर मान लो एक व्यक्ती दे दो पुत्र हन जो मोर्चे ते गए हो इने जे उन्ना वी चो एक मारया जानदा है ता भी एक बात जानदा है जिसनू देखके पिता नू किसे हाथ तक तसल्ली मिल साक दिये हाँ दूझे यातरी ने गुसे नल के हाँ एक पुत्र उसनू तसल्ली देनली बात जानदा है पर ना ली उस बेटे खातर पिता नू जिन्दा रहना पवेगा जे किसे पिता दा एकलोता पुत्र मारया जावे ता बाद वच पिता भी मार साक दाए ते अपने दुखा तो छुटकारा पा साक दाए इनना दुमा विचो केडे पिता दी हालत ज्यादा बुरी होवेगी एक पागल पाने एक होर मोटे जेहे यातरी ने केहा उस दा साव खड़या होया सी उस दिया अख़्ा मिचो गुसा टाप करया सी एक की पागल पाने उसने फिर केहा ओ हठानल अपने मून उटा कंजी कोशिश कर रहा सी तांकी ओ अपने टुटे होये दांद छपालवे एता नेरी मूर्ख ताए की यसी अपने स्वार्थ लही ही अपने बच्चानू जणम दिन देया तुज्जे यातरी ने दुखी जया होके ओ ता साड़े देश दे बच्चे ने के ही मूर्ख ताए की यसी अपने बच्चानू जणम देन विले अपने देश बारे सोच देया साड़े बच्चे जणम लेंदेने क्योंकि उन्नाने जणम लेना ही हुन दाए तो जदो ओ जणम लेंदेने ता साधी जिंदगी मी अपने नाल ही ले लें देने असलियत एही है असी ता अपने बच्चां दे हुन देया पर उस साधे नहीं हुन दे मोटा आदमी फिर कैन लगा जदो साधे बच्चे जवान हों लग देने ता उस वक्त असी उनना दिया पावनावा बारे क्यों ना सोचिये की एस बाविक ते जायज नहीं के ओ उस वेले अपने देश बारे मी सोचन ते देश प्यारनू माता पिता दे प्यार नालो उच्चा समझन मैं सर्फ चंगे बच्चे दी ही गाल कार रहा हा बच्चे एक क्यों ना सोचन के होन असी बुड़े हो गए हा ते सानू कार वैच्छी रहना चाही दाए जे साधे देश दा साधे ली कोई माताव है जे साधा देश पोजन वाग साधी एक कुदरती लोड है जिसनू सिर्फ असी ऐसली खान दे हा के ते पुखे ना मर जाईए ता फिर उस दी रख्या वास्ते किसे नू अग्गे ओना ही पवेगा जे वी साल दी उमर होन ते बच्चे देश दी सुरख्या वास्ते अग्गे होन देने ता बड़ी चंगी गाल है ओ नहीं चाण गे के ऐसी हंजू सुटी है कि तो बाद जन दाए ता साननू होर की चाईदाए साबनू रोणा तोना बंद करना चाईदाए ते हर एकनू खुश रहना चाईदाए जिने कि मैं खुशा बिल्कुल ठीक, बिल्कुल ठीक उसनल सारे सेम्त सान एक नुकर वेच बैठी ओ औरत जो चुप चाप सुन रही सी वो अपने पती ते होर लोग का निया गलना वेचो हमदर्दी पालन दी कोशिश कर रही सी जिसना लुस दा दुख हालका हो जावे पर उनना वेचो किसे दी गाल वेचो अजे या कुज ना मिलया उसनों लग गया कि कोई वी उस दे दुख नु सामझ नहीं रहा हुनों होर वी दुखी हो गई उस यातरी दिया गलना सुनके ता हुँ हक्की बक्की रह गई फिर उसनों अचानक महसूस होया कि ऐसल वेचो उनना लोग का नदा कोई दोश नहीं ते इस सुचना भी गलत है कि उन लोग उस दे दुख नु सामझ नहीं सके उसनों लग गया कि सारा दोश उस दा अपना ही सी क्योंकि उख खुद उस स्थिती तक पहुंच ही नहीं सकी सी जो दो माता पिता ने बिना रोए अपने बच्चानों युद विच्छी नहीं संगो मौदे मुवेच ताक देना सी उसने सेरूपर चक्या ते बड़े तयानल मोटे आदमी दियां गल्ला सोन लगी जो दासर्या सी कि कि में उस दा पुतरे को योदे दी मौद मर्या है ते उसने अपने बादशा ते देश खातर अपनी जानवार देती फिर उस औरतनों महसूस है कि उन लड़करण दी होई किसे अजेही दुनिया वेच पहुच गई है उस दी कलपना भी नहीं कीती सी अजेही दुनिया तो उक इनी बेख़बर सी हुण उसनुख खुशी होई कि हर कोई उस बहादर पितानों वदाई दे रहा सी जो बड़े सहाज नाल अपने पुत्तर दी मौत बारे दास रहा सी फिर अचानक जिमें उसने हुण तक केहा बोल्या कुछ सुनया ही ना होए औरतने उस पितानों पुच्छा ताकि तो अड़ा बेटा सच मुच मारा गयाए हर कोई उस बहल वेखर लगा मोटे आदमी ने भी उस बहल मुड के देख्या उस दियां मोटियां मोटियां हंजुआ नलपरियां तुन्दलियां अख्खा उस औरतने चेरे उत्ते गड़ियां गण्या उस दे जवावेचों को जो कहना चुंदा सी पर शाबदा ने साथ नहीं दिता उस वाल टिकटी की बन के देखदा रहा एक पल उस दे सवाल बारे सोच दया उसनों अच्छान का महसूस होया कि उस दा पुत्तर उस दा पुत्तर ता सचमुच मारा जा चुका है वो हमेशा ली चलया गया है अगले पल उस दे चेरे दे हाव पाप बदले ते एस उंगड के बदरूप जया होन लगया उसने जल्दी जल्दी अपनी जेविचर मान कड़के मुँ अगे रख्या ते जारो जार रोन लगगा किसे दे रोक कंते भी उस दा रोना रोक नहीं रहा सी